जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को B H U B S C entrance exam की तैयारी करा रहा हूं और मैं आज आपके लिए लाया हूं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिससे कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है और हमारा आज का टॉपिक है कनेक्टिव लिंक। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए 25 लिस्ट लेकर आया हूं कनेक्टिव लिंक का, जो कि एक साथ कहीं भी आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा। तो आज का वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बायोलॉजी में प्लांट और एनिमल के कनेक्टिव लिंक कौन-कौन से हैं, तो आपको उन प्लांट या एनिमल का नाम मिलेगा और एक साइड वो किस ग्रुप के हैं उसका भी नाम लिखा होगा, यानी कि आपको पता चल जाएगा कि दो एनिमल या प्लांट जिस भी ग्रुप के हैं क्यों आपस में कनेक्टेड हैं। ये चीज़ें आपको इस वीडियो में फिगर के थ्रू बताई जाएंगी। तो सबसे पहला हमारा जो लिस्ट है, आइए देखते हैं कौन सा है। तो पहला है एक्टिनोमाइसिटीज़, जो कि बैक्टीरिया और फंजाई के बीच कनेक्टिव लिंक है। दूसरा है आर्कियोप्टेरिक्स, जो कि रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच कनेक्टिव लिंक है। तीसरा है बेलानोग्लासस, जो कि कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट के बीच कनेक्टिव लिंक है। फोर्थ है काइमेरा, जिसे रैबिट फिश या रेड फिश के नाम से जाना जाता है। ये कार्टिलेजिनस और बोनी फिश के बीच कनेक्टिव लिंक है। अगला है पांचवा क्लब मास, जो कि ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स के बीच कनेक्टिव लिंक है। अगला है टीनोफोरा, जो कि सिलेंट्रेट और प्लेटीहेलमिन्थीस के बीच कनेक्टिव लिंक है। अगला है साइकस, जो कि टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म के बीच कनेक्टिव लिंक है। अगला है एकिडना, जिसे हम स्पाइनी एंट ईटर भी कहते हैं। यह रेप्टाइल और एनिमल के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है यूग्लिना, जो कि एनिमल और प्लांट के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है नीटम, जो कि जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है हॉर्नवर्ट्स, जो कि प्रोटिस्टा और ब्रायोफाइट्स के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। उसके बाद है लेटिमेरिया, जो कि पीसेस और एम्फीबिया के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है मिक्सोमाइसिटीज, जो कि प्रोटिस्टा और फंजाई के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है नियोपिलिना, जो कि एनिलिडा और मोलस्का के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है ऑर्निथोरिंकस, जिसे हम डक बिल्ड प्लेटिपस भी कहते हैं और ये एक अंडे देने वाला स्तनधारी है, जो कि रेप्टाइल और मैमल के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। उसके बाद है पेरीपेटस, जिसे हम वॉल्की वॉर्म कहते हैं, ये एनिलीड्स और आर्थ्रोपोड्स के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। इसके बाद है प्रोटेरोस्पोरेंजिया, जो कि प्रोटोजोआ और पोरीफेरा के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है प्रोटोप्टेरस, जिसे हम लंग फिश कहते हैं, इसे वॉकिंग फिश भी कहा जाता है, जो कि ज़मीन पे चल सकता है। इसे बोनी फिश और एम्फीबिया के बीच कनेक्टिव लिंक माना जाता है। अगला है अगला है रिकेट्सिया, जो कि वायरस और बैक्टीरिया के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है सेमोरिया, जो कि एम्फीबिया और रेप्टाइल्स के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। अगला है स्फेनोडॉन, जिसे लिविंग फॉसिल्स लिजार्ड भी कहते हैं, यह एम्फीबिया और रेप्टाइल के बीच कनेक्टिव लिंक रखता है। इस छिपकली को लिविंग फॉसिल्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी संख्या हमारे पृथ्वी पर बहुत ही कम है। तो स्फेनोडॉन एम्फीबिया और रेप्टाइल्स के बीच की कड़ी है।
इसके बाद है टोर्नेरिया लार्वा, जो कि इकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेट के बीच की कड़ी है। उसके बाद है ट्रोकोफोर लार्वा, जो कि एनिलीडा और मोलस्का के बीच की कड़ी है। उसके बाद बात करते हैं वायरस की, जो कि लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की कड़ी है। इसके बाद है जीनोटर्बेला, जो कि प्रोटोजोआ और मेटाजोआ के बीच की कड़ी है। तो यदि आप कोई सजेशन देना चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब करें। और एक बात और, जो लोग इन वीडियो को डिसलाइक करते हैं, यानी कि उल्टा अंगूठा दिखाते हैं, उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्लीज़ आप रीज़न भी बताएं ताकि हमें पता चले कि आपको वीडियो क्यों अच्छा नहीं लगा, ताकि और हम उन वीडियो में सुधार करें और आने वाले वीडियो में आपको हम बेहतर से बेहतर वीडियो दे पाएँ। Thank you.